हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY247 में। आज हम लोग Tripura fire and emergency service यानी टी एफ ई एस की जो रिक्रूटमेंट है उसकी जो नोटिफिकेशन आई हुई है, बहुत पहले आई थी, और उसी एग्ज़ाम रिलेटेड आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। हमारे पास बहुत सारा मैसेजेस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे, ताकि हम इस फायर सर्विस की जो रिक्रूटमेंट है उसके बारे में डिटेल में हम बात करें, उसकी सिलेबस क्या है, उसकी एग्ज़ाम प्रोसीजर क्या है, क्या है, कैसे इस एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है। तो आज हम इस वीडियो में सारे टॉपिक पे हम डिटेल में बात करेंगे। इस वीडियो को अगर आप अंत तक देख लेंगे तो आपका आधा काम यहीं पे हो जाएगा और बाकी आधा काम हम जो जो बोलते हुए चलेंगे इस वीडियो में उसको आप अच्छे से फॉलो करेंगे तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट पक्का है। तो ज़रूर अंत तक इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब बटन क्लिक कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इस एग्ज़ाम की नोटिफिकेशन आई थी 28 अप्रैल 2022 को। तो ये जो एग्ज़ाम होने वाला, ये एग्ज़ाम किस लिए होने वाला, ये फायरमैन की रिक्रूटमेंट है। तो इस ये जो डिपार्टमेंट है इसको फायर सर्विस ऑफ कहा जाता था पहले, लेकिन अब इसका नाम चेंज हो गया है। चेंज होके इसका नाम नया रखा गया है फायर एंड इमरजेंसी सर्विस। तो ये एक क्वेश्चन भी मान सकते हैं आप, एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। ये फायर सर्विस रिलेटेड जो एग्जाम सवाल आएंगे उस सवाल में ये क्वेश्चन आने का चांसेस भी है। इससे पहले इसको फायर सर्विस कहा जाता था, लेकिन अभी इसका नाम चेंज होके फायर एंड इमरजेंसी सर्विस रखा गया है। तो इस नोटिफिकेशन को अगर हम डिटेल में देखें तो इसमें बात किया जा रहा है किस चीज़ की रिक्रूटमेंट है, नेम ऑफ द पोस्ट क्या है इसका, नेम ऑफ द पोस्ट है फायरमैन, यानी फायरमैन की रिक्रूटमेंट होने वाली है। पोस्ट जो है, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, इसमें बहुत सारा पोस्ट वैकेंसी निकली है। कितना, 1362 प्लस पोस्ट है, यानी प्लस मतलब इससे ज़्यादा बढ़ भी सकता है। आगे चल के जो रिवाइज होगा फिर वहाँ पे देखा जा सकता है कि उसकी जो पोस्ट है वो इंक्रीज भी हो सकती है। तो ये जो पोस्ट है आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा है। ये पोस्ट कैसी है, ये पोस्ट है group C post and non gazetted. जो त्रिपुरा की जो पे मैट्रिक्स लेवल है उसमें लेवल सिक्स में आता है ये पे मैट्रिक्स 2018 के हिसाब से। ये जो स्केल ऑफ पे है ये है लेवल सिक्स। और इसकी जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो क्या होगा, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा। टेन परसेंट जो है वो प्रमोशन से होता है, तो वो अलग चीज़ है। आज हम बात करेंगे ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के बारे में।
तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की बात करें हम तो ये टोटल तो ये कुल तीन स्टेप में होता है। पहला जो स्टेप है वो है फिजिकल मेजरमेंट, यानी आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा फिजिकल में। इसमें आपको जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो नीचे दिया हुआ है, आगे हम बात करेंगे, आप लोग जुड़े रहिए। दूसरा जो है वो है रिटन टेस्ट, यानी आपको एग्जाम में बैठना पड़ेगा। अगर आप फिजिकल में क्वालिफाई कर लेते हैं फिर आपको बैठना पड़ेगा रिटन एग्जामिनेशन में। तो रिटन एग्जामिनेशन में क्या पढ़ना है, क्या क्या सिलेबस है, वो पूरा हम डिटेल में बात करेंगे आगे चल के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो मार्क है वो है 85 मार्क, यानी 100 मार्क का टोटल होगा टेस्ट। इनमें से रिटन टेस्ट जो है वो होगा 85 का। और ये क्वालिफाई, ये वाला जो है फिजिकल मेजरमेंट वो क्वालिफाइंग है। अगर इसको क्वालिफाई कर लेंगे आप फिर जाके ये रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के बाद आपका क्या होगा, पर्सनल Interview. यहाँ पे कितना मार्क्स है, 15 मार्क्स। तो ये कुल हो गया 100 मार्क्स का आपका टोटल पेपर होगा Interview को मिला के। तो आगे हम बात करेंगे रिटन टेस्ट में क्या क्या होने वाला है, पर्सनल Interview में क्या क्या पूछा जाएगा, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हम आगे देखेंगे। एज लिमिट क्या था इसका, एज लिमिट है 18 से लेके 27 ईयर तक। जब तक ये नोटिफिकेशन को आप पब्लिश होने के बाद आप लोगों ने जो उसका फॉर्म फिलअप किया तब तक एज कितनी होनी चाहिए थी, 27। रिलैक्सेशन है, रिलैक्सेशन कितने लोगों के लिए है, एसटी और एससी लोगों के लिए है, कितने ईयर का, 5 ईयर का। और जो सिविल डिफेंस या होमगार्ड्स में काम कर चुके हैं उनके लिए अप टू 40 ईयर्स। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या क्या होना चाहिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए यानी मैट्रिकुलेशन। आप अगर माध्यमिक पास है यानी क्लास 10 पास है तो आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो। और क्या क्या एलिजिबिलिटी है, एलिजिबिलिटी की तरफ देखिए हम, फिर मिनिमम स्टैंडर्ड फिजिकल जो स्टैंडर्ड है उसमें क्या क्या होना जरूरी है। हाइट, आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, 167 सेंटीमीटर, 167 सेंटीमीटर होगा आपका हाइट तो आप एलिजिबल हो। चेस्ट कितनी होनी चाहिए, 81 सेंटीमीटर, और आप एक्सपांड करेंगे तो 5 सेंटीमीटर और थोड़ा ज़्यादा। आई साइट सिक्स बाई सिक्स होनी ज़रूरी है, आप चश्मा नहीं पहन सकते। अगर आपका ग्लास लगा हुआ है तो आप एलिजिबल नहीं हो, आपका कलर ब्लाइंड है तो आप एलिजिबल नहीं हो, स्क्विंट आई है तो अब भी आप एलिजिबल नहीं हो, फ्लैट फीट, नॉकनी, नॉकनी यानी आप अगर आपका पैर दोनों टच हो रहा है, नी टच हो रहा है तो आप एलिजिबल नहीं हो। तो ये है मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड। यहाँ तक अगर आप सही हो, फिर आगे चलेंगे हम। आगे क्या है, डिजायरेबल क्वालिफिकेशन। तो इस एग्जाम के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो है क्लास टेन पास। अगर आप क्लास टेन पास हो और ऊपर वाला जो जो कंडीशन है, हाइट, अप हाइट, चेस्ट, आई साइट, ये सब अगर ठीक ठाक है तो आप एलिजिबल हो, आप फिजिकल दे सकते हो। फिर आगे फिजिकल में अगर आप क्वालिफाई करेंगे तो रिटन एग्जाम भी दे सकते हो। इसके अलावा और कुछ डिजायरेबल क्वालिफिकेशन होता है, अगर आप वो आपके पास है तो आपको थोड़ा और प्रेफरेंस मिलेगा। तो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में क्या क्या है, अगर आप एच एस पास है तो आपको थोड़ा और ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगा। अगर आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है आपको प्रेफरेंस मिलेगा। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है जो motor vehicle, light motor vehicle चलाने की, तो भी आपको प्रेफरेंस मिलेगा। और अगर आप ट्रेंड सिविल डिफेंस में हो, काम कर चुके हैं या होमगार्ड में काम कर चुके हैं पहले, तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा। तो ये प्रेफरेंस के लिस्ट है, ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है। ये ये क्वालिफिकेशन आपको होगा तो आप सिलेक्शन प्रोसेस में थोड़ा आगे चल जाएंगे बाकी लोगों से। और क्या है, फिफ्थ जो पॉइंट है वो है नॉलेज ऑफ बंगाली एंड कॉकबोरोक। ये तो लगभग सब लोगों को होगा ही होगा। तो इसी में से आपका जो पर्सनल टेस्ट है जो 15 मार्क का होगा, उसमें से 10 मार्क यही से आ रहा है, यानी यहाँ से 2 मार्क्स, यहाँ पे 2 मार्क्स, यहाँ पे 2 मार्क्स, यहाँ पे 2 मार्क्स और यहाँ पे 2 मार्क्स। तो ये अगर डिजायरेबल क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आपको आसानी से यहाँ से ही 10 मार्क्स मिल रहा है। बाकी रहा 5 मार्क्स, वो आपको Interview के बेसिस पे मिलेगा। अब हम पूरी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस के तरफ देखें तो क्या-क्या है, हमने बात किया है अब तक 3 प्रोसेस है, यानी 3 स्टेप है इस रिक्रूटमेंट के। पहला है फिजिकल मेजरमेंट, यानी फिजिकल टेस्ट होगा, क्वालिफाइंग वाला होगा ये। अगर ये क्वालिफाई कर लेते हैं आप, फिर आगे चल के रिटन टेस्ट होगा और बाद में पर्सनल Interview होगा। अगर ये कंडीशंस आप क्लियर कर लेते हैं तो आप क्वालिफाई हो चुके हैं रिटन एग्जाम के लिए। आपका फिजिकल आप क्लियर कर चुके हैं, फिजिकल में आप टिक चुके हैं, तो एग्जाम में सबसे बड़ा जो स्टेप होगा वो आप क्लियर कर चुके होंगे। अब आता है रिटन टेस्ट। हम आपको जो दे सकते हैं वो है रिटन टेस्ट की पूरी तैयारी कैसे करेंगे आप, उसकी पूरा स्ट्रक्चर आपको बता सकते हैं। तो रिटन टेस्ट के तरफ अगर हम देखें, रिटन टेस्ट कितने मार्क्स का होगा, रिटन टेस्ट होगा 85 मार्क्स का। उनमें से ड्यूरेशन कितना है, 2 आवर 30 मिनट। तो 2 आवर 30 मिनट के अंदर में आपको 85 मार्क्स का ये रिटन टेस्ट देना होगा। इसका ब्रेकडाउन जो है, इस ब्रेकडाउन को अगर आप अच्छे से देखेंगे तो आपका क्वालिफिकेशन बहुत ही आसान होने वाला है। 65 मार्क्स जो होगा 85 में से, वो किस में होगा, वो होगा जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के। तो जनरल नॉलेज और करंट अफेयर की आपकी जो समझ है वो अगर अच्छा है तो आपका क्वालिफिकेशन लगभग पक्का है। फिर आपका 15 मार्क्स आ रहा है कहाँ पे, इंग्लिश ग्रामर और वोकेबुलरी। तो ये आपको नॉर्मल इंग्लिश ग्रामर पूछेगा, बहुत क्लास 10 लेवल तक की जो ग्रामर है उसी से पूछेगा, टेंस पूछेगा, आपको आर्टिकल पूछेगा, प्रीपोजिशन पूछेगा, यही सब पूछेगा आपको। वोकेबुलरी के रिलेटेड यानी कोई वर्ड दिया हुआ रहेगा उसका मीनिंग पूछेगा, ऐसे करके आपको 15 मार्क्स का इंग्लिश आएगा। बाकी 5 मार्क्स का क्या आएगा, बंगाली और कॉकबोरोक, जो आप चूज करेंगे उसी में से 5 मार्क्स का आएगा। तो यहाँ पे हो गया आपका 85 मार्क्स, जिनमें से ब्रेकडाउन है करंट अफेयर और जनरल नॉलेज में है 65, इंग्लिश ग्रामर में 15 और बंगाली और कॉकबोरोक में है 5। इसका ड्यूरेशन है 2 आवर 30 मिनट। फिर आगे चल के पर्सनल Interview जो हमने बात किया या पहले देखा हुआ है, पर्सनल Interview में कितना टोटल 15 मार्क्स का होगा, उनमें से जो 10 मार्क होगा वो अलग-अलग डिजायरेबल क्वालिफिकेशन के लिए होगा और बाकी जो 5 मार्क्स है वो आपके Interview के बेसिस पे होगा। अब हम जो 65 मार्क्स आ रहा है किसमें, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर में, इसकी बैकग्राउंड करेंगे तो आपको एग्जाम में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, उसकी एक आइडिया आपको आसानी से मिल जाएगा, यही पे आपका खेल हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे दिया हुआ है जनरल नॉलेज, तो जनरल नॉलेज में कितना आ रहा है, 30 मार्क्स आ रहा है। 30 मार्क्स कैसे आ रहा है, त्रिपुरा रिलेटेड जो सवाल होंगे उनमें से आ रहा है 10 मार्क। तो इसके लिए आपको कोई टेंशन करने की जरूरत नहीं है, सीधा आपको यहां से 10 मार्क सीधा मिलेगा हमारे चैनल में। हमारे चैनल में Tripura GK करके आप सर्च करेंगे तो वहां पे बहुत सारे वीडियो है, अलग-अलग टॉपिक, जैसे कि Tripura geography, Tripura facts, Tripura dates, ऐसे करके अलग-अलग टॉपिक पे हमने डिटेल में बात किया हुआ है। तो वहां पे आपको सीधा सीधा 10 मार्क्स मिल जाएगा। बाकी रहा इंडिया, इंडिया के जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है उसके बारे में पूछा जाएगा, यहाँ पे आपको आएगा 7 mark. Fire safety, fire safety related यानी फायर सर्विस का आप एग्जाम दे रहे तो ऑब्वियसली आपको फायर सेफ्टी के बारे में कुछ जानकारी रखनी होगी, तो उसी से आएगा 5 मार्क्स। तो आपको इसके लिए टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसके लिए अलग से वीडियो लाएंगे जो आपका 5 मार्क्स कैरी करेगा। इंडिया के जो जीके है, इंडिया के जीके के लिए हमने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी डाल के रखे हैं, हमारे चैनल में मिल जाएगा। हिस्ट्री, जियोग्राफी, ऐसे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ऐसे करके इंडिया के रिलेटेड बहुत सारे वीडियो है, आपको हमारे चैनल में ही मिल जाएगा। तो इसके लिए ये आपका हो गया इंडिया की जो जीके है, इससे आपका आ रहा है 7 मार्क, तो ये भी हो गया 10 मार्क। इंडिया के रिलेटेड जो आ रहा है वो भी हो गया। फायर सेफ्टी के लिए जो है वो हम वीडियो लाएंगे, तो ये वाला वीडियो आपको मिल जाएगा हमारे चैनल में आगे कुछ ही दिनों में हम ये वीडियो लाएंगे। तो इसके लिए आपको जो करना होगा वो होगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो ऐसे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है उसके ऊपर हम वीडियो जो आगे चल के लाएंगे वो आपको मिल जाएगा। तो फायर सेफ्टी के लिए जो फाइव मार्क्स आ रहा है उसका वीडियो हम लाएंगे आगे चल के। सिंपल अरिथमेटिक, ये बहुत ही आसान चीज़ है, इसको समझने के लिए अलग से दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको पूछेगा सिंपल एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन के बारे में, तो ये आपको आसानी से आ सकता है। अगर आपने थोड़ा सा भी इस पे काम किया तो आपको पूरा फोर मार्क्स सीधा मिल जाएगा आपको। एडिशन, सब्सट्रैक्शन, यही चीज़ को अगर आप अच्छे से देखेंगे तो, तो यहाँ पे फोर मार्क्स आपको मिल रहा है। गेम्स एंड स्पोर्ट्स रिलेटेड चार मार्क्स पूछेगा, यानी फोर मार्क्स। तो गेम्स एंड स्पोर्ट्स के ऊपर हम वीडियो लाएंगे करंट अफेयर के तौर पे, या नॉर्मल गेम्स एंड स्पोर्ट्स के ऊपर वीडियो लाएंगे, तो वहाँ पे भी आपको ये जो फोर मार्क्स है एक्स्ट्रा, इसका भी वीडियो मिल जाएगा। आप यही वीडियो को अच्छे से देखेंगे, आपका जो मार्क्स है, आपका जो क्वेश्चन है वो कवर हो जाएंगे। करंट अफेयर की तरफ देखिए तो करंट अफेयर में आ रहा है ट्वेंटी फाइव मार्क्स, जिनमें से टॉपिक कौन सा कौन सा है, त्रिपुरा, जो Tripura Current Affairs पे सीधा टेन मार्क्स पूछ रहा है। तो इसके लिए हमने बताया कोई टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये पूरा ऑलरेडी डाला हुआ है Tripura GK, Tripura Current Affairs, जो आगे चल के हम और भी डालेंगे Tripura Current Affairs, वहाँ पे आपको सीधा सीधा ये सवाल इंपॉर्टेंट मिल जाएगा, सीधा आपको डायरेक्ट सवाल मिलेगा। आप इस वीडियो को देखेंगे, एग्जाम में जाके देखेंगे, सीधा वहीं से पूछा जा रहा है। इंडिया से कितना, इंडिया से मिलेगा आपको सेवन, सेवन मार्क का क्वेश्चंस आपको मिलेगा इंडिया के करंट अफेयर पे। तो करंट अफेयर का एक सीरीज हम जरूर लाएंगे। इससे पहले हमने एक वीडियो ऑलरेडी डाल के रखे है, तो जनवरी से लेके जो अंत तक, इस एग्जाम के होने से पहले तक हर एक महीने के मंथली करंट अफेयर हम लाएंगे। उसमें त्रिपुरा भी होगा, उसमें इंडिया भी होगा, उसमें वर्ल्ड भी होगा। तो हर एक चीज़ को हम कवर करते हुए चलेंगे। तो इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बस आपको लगभग लगभग मैक्सिमम सवाल का जवाब वहीं से मिल जाएगा। बाकी आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ना होगा, कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अच्छे से जो जो टॉपिक आपको मिल रहा है आसानी से वही से पढ़ेंगे, आपको काम हो जाएगा। नेक्स्ट है एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट यानी इस यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल पूछेगा अलग अलग चीज़ों पे, उसमें आ रहा है टेन मार्क्स, तो इस पर आपको थोड़ा सा काम करना होगा। फिर पर्सनल Interview, जो हमने बोला पर्सनल Interview में अलग अलग टॉपिक है, जैसे कि अगर आप एच एस पास है यानी क्लास ट्वेल्व दे चुके हैं, क्लास ट्वेल्व पास है, तो आपको टू मार्क्स वही से मिल जाएगा सीधा सीधा। अगर आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन की सर्टिफिकेट है यानी कंप्यूटर कोर्स का सर्टिफिकेट आपके पास है, तो आपको टू मार्क्स वही से मिल जाएगा। ड्राइविंग लाइसेंस है लाइट मोटर व्हीकल के लिए टू मार्क्स मिल जाएगा। अगर आप किसी ट्रेन डिफेंस में काम कर चुके हैं या होमगार्ड में काम कर चुके हैं तो आपको टू मार्क्स मिलेगा।
और कॉकबोरक और बंगाली नॉलेज आपके पास है तो टू मार्क्स, तो ये तो लगभग सबके पास होगा, तो यहाँ पे टू मार्क आपको आसानी से मिल जाएगा। तो ये हो गया पूरा फायर सर्विस रिलेटेड जो सवाल पूछे पूछ रहे थे बच्चों ने, जो कमेंट सेक्शन में हमें पूछा जे सर इसके बारे में बताइए, तो आज हम इस आपके लिए आपके फरमाइश पे ये वीडियो हमने लाए। आपको पूरा फायर सर्विस रिलेटेड जो जो जानकारी चाहिए वो इस वीडियो में मिल जाएगा आपको, और आशा करते हैं आपका जो प्रॉब्लम है वो आपका सॉल्व हो गया। अब आपको जो करना है वो हमने जो जो बताया उसी को ध्यान पे रखते हुए, उसी के तहत अगर आप तैयारी करते हुए चलेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है। तो आप लोग इस वीडियो को अंत करने के बाद, इस वीडियो को ख़त्म करने के बाद आप लोग हमारे चैनल में जाके Tripura GK के जितने भी वीडियो है वो देख लीजिएगा, इंडिया के ऊपर अलग अलग वीडियो डाल के रखे वो देख लीजिएगा, Tripura Current Affairs के वीडियो देख लीजिएगा। तो वहाँ से आपको लगभग 50 मार्क्स का तो आसानी से आपको सीधा सीधा आपको हमारे चैनल से ही मिल रहा है। बाकी कुछ कुछ वीडियो हम लाएंगे आगे चल के, उसके लिए आपको जो करना होगा वो होगा सब्सक्राइब करने का साथ साथ बेल आइकन में क्लिक करके रखना होगा, ताकि जो भी वीडियो हम लाएंगे आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, आगे चल के हम बात करेंगे। अगर आपको कोई और दिक्कत है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your exam.